अगर कोई आपको कहे कि ये पूरी दुनिया एक चुहे दानी के जैसी है आप बुलो कि मैं क्या बात कर रहे हूँ चाप्टर पढ़ाओ ना मैं चाप्टर की भी बात कर रहे हूँ हलो एवरिवान मेरा नाम है भुमिका चौहान आज के ये जो क्लास है वो है दी राट ट्राप चाप्टर के उपर समरी करवाओंगी मैं बट इस तरीके से करवाओंगी कि पूरा चाप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा सेलमा जो है वो इस चाप्टर की राइटर है और उनका जो क्यारेक्टर है पेडलर वो इस पूरी कहानी के अंदर क्या-क्या चीजे करता है उसकी लाइस में क्या-क्या बदलाव आता है पहले वो दुनिया को क्या सोचता था फिर उसका दुनिया के लिए नजरिया कैसे करती हैं तो Swedish writer है और इनकी कहानियों का और बहुत सारी भाशाओं में अनुबाद किया जा चुका है मतलब की ऐसी कहानिया लिखती हैं जिससे पूरी दुनिया में आप कहीं भी कोई भी इंसान पड़ेगा तो वो रिलेट कर पाएगा कहने का मतलब इनकी कहानियों का जो थीम को कब जगाया जा सकता है समझ और प्यार से जी हाँ through understanding and love उसको जगाया जा सकता है एक इंसान कितना भी बुरा क्यों ना हो पर उसके अंदर की अच्छाई जगाई जा सकती है अगर आप उसे समझें अगर आप उसे प्यार से ट्रीट करें तो गुस्से का जवाब गुस्स बोलते हैं ना कि यार वो ऐसे बोल रहा है तो हम भी थोड़ी ना उसके जैसे बन जाएंगे राइट अब ये जो कहानी है ये कहां की है ये ना स्वेडिन की ही है वहाँ पर लोहे की खान होती है ठीक है तुम्हां लोहा वगेरा निकाला जाता है और उसकी फैक्ट्रीज वग गई है पुराने जमाने की बात की गई है कि उस समय में ये वाला काम बहुत ज्यादा वहाँ पे चला करता था ठीक है ये स्लाइट आपको सारी मिल जाएंगे आप बस कहानी पर ध्यान दीजेगा अब यहां पर जो सेलमा जी है वो इस कहानी को एक परियों की जो कहानी होती है ना in a manner of fairy tale उस तरीके से ये कहानी हमें सुनाएंगी तो आप सभी ready है तो हम इस कहानी को शुरू करते हैं अब यह आपको दिखाई दे रहा है लोहे की कहानी आपर देखो यह जो पिंगलाया जा रहा है ना यह क्या है लोहा पिंगलाया जा रहा है तो भट्टी भट्टी देख सकते हो कितना ज्यादा खतरनाक काम है यह ना तो यह स्वेडन की बात की गई है वहां की जो फैक्टरीज वगएरा होती थी जहां पर लोहा वगएरा पिंगलाया जाता था उधर के एरिया की यह बात की गई है अब introduction देखते हैं यह जो कहानी है यह है एक बिलकुल न ज्यादा निराश है आप एक चीज देखना इस कहानी में पूरी कहानी में इस इंसान को कोई नाम ही नहीं दिया गया है कभी से पैडलर बुलाएंगे कभी से वागबॉंड बुलाएंगे कभी से ट्रांप बुलाएंगे जिनका मतलब होता है आवारा बेघर ठीक है जिसके दुनिया से बिलकुल उमीद छोड़ चुका है सबको वो सोचता है कि कैसे ना कैसे करके ये लोग मेरा बुरा ही सोचेंगे तो वो भी दुनिया के बारे में बुरा ही सोचता है ठीक है पर उसकी अंदर प्यार जगाया उसको सही राह पे लाई उसके प्रती दया दिखाई एक जवान महिला में अब लड़कियां तो कुछ भी कर सकती हैं ये तो आप जानते ही है यहां पर भी उस लड़की की दया ने उस लड़की की उदारता ने काइननेस ने कहीं न कहीं हमारे पेडलर का जो नजरिया था दुनिया के प्रती जो कड़वाहट थी वो खत्म कर दी अखिरकार किया तो किया कैसे उसने ये आए जानते हैं इस कहानी के जरिये यहां पर जो क्यारेक्टर आपको देखने के मिलेंगे वो है दी पेडलर प्रोटागनिस्ट मतलब कौन होता है हीरो हमारे स्टोरी का ठीक है उसके बाद है क्रॉफ्टर एक बूढ़ा अकेला उद देती ही खिया करता था आयन मास्टर ओनर अफ रामजो आइनबोक अब यह हमारे जो में ऐन कारेक्टर है इनकी वज़ए से भूट बड़ा बदलाव आएगा इनकी जिंदगी में ठीक है तो इनका क्या है लोहे का बिजनेस है ठीक है किनका आयन मास्टर का ठीक है इनकी बह आयन की मिल में काम करने वाला एक इंसान है तो ये main characters है जो आपको देखने के लिए chapter में मिलेंगे ठीक है start करे chapter very nice कहानी शुरू होती है एक गरीब pedler से जो क्या करता है जो तार से बने हुए rat traps बेचता है rat trap क्या होते है चुहे दानी हम लोग घर में चुहा पकडने के लिए जो लगाते हैं अब उसका यही साहारा था किस सहारे उसकी जिन्दगी गुजर रही थी या तो भीक मांग कर begging मतलब भीक मांग कर and petty थेवरी थोटी छोटी थोड़ी थोड़ी कोई चुट पुट चुट पुट चोरी चकारी कर कर ठीक है तो छोटी मोटी चोरी करके जैसे तैसे करके to make both ends meet both ends meet मतलब वो जैसे तैसे करके अपनी जिन्दगी चला रहा था गुजारा कर रहा था a victim of want and hunger कही न कहीं शिकार था वो भुखमरी का उसी पैसा चाहिए था यार है ना उसके पास परिवार नहीं था लोग नहीं थे दोस्त नहीं थे घर नहीं था बीवी बच्चे पैसा कुछ भी नहीं था अखेला था सडकों पे रा करता था जैसे तैसे करके भीक मांग लेता था या चोटी मोटी चोरी करके वो रैट ट्राप बना लेता था उन्हें बेच लिया करता था पर उससे इतना पैसा नहीं आता था कि वो क्या कर सके अच्छे से अपना पेट भर के खाना खा सके या रह सके अब यार इंसान क्या करें बहुत गरी परेशान और लोग अक्सर इस दुनिया के लिए बुरा सोच के उसको बहुत अच्छा लगता था ठीक है तो देखो पेडलर्स लाइन ओफ थॉट एक दिन हमारा पेडलर ऐसे ही अकेले सडक पे घूम रहा था और इस दुनिया के बारे में और अपने इतना खुश कर देता है इतना खुश कर देता है कि वह उसे मज़ा आ जाता है अब यह खयाल आखिरकार क्या हो सकता है वह यह सोचता है कि यह जो पूरी दुनिया है यह एक राट ट्रैप है और इसके अंदर जितनी भी चीज़े हैं घर बंगला गाड़ी पहाड़ पानी नदी कपड़ा खाना यह सब क्या है उस चुहे दानी में लगे उस टुकड़े की तरह है जो चुहे के लिए लगाया जाता है ताकि वह दौड कर आए उस टुकड़े को पकड़े और चुहे जानी बंद हो जाए वो कहता है यह पूरी दुनिया एक राट्राप है हम पैसा धन दौलत घर कपड़े गर्माट सब चीजों के पीछे दोड़ रहे हैं और जैसे ही हम इने पकड़ने की कोशिश करते हैं हम इस दुनिया रूपी जाल में फस जाते हमें साटिस्फाक्शन थोड़े ना है है क्या हमें साटिस्फाक्शन नहीं है हम एक दूसरे का गला काटने के लिए और आगे बढ़ने के लिए राइट एकदम से उसको यह आइडिया आता है कि यह जो पूरी दुनिया है यह बहुत बड़ा राट्राप है यह बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ह आप में answers लिखने के यह points बहुत काम आएंगे आपको इसलिए मैं ऐसे समझा रही हूँ chapter अब जितनी भी comfort की चीजे हैं जितनी भी खुशिया है यह सब क्या है यह लालच है to trap आपको फसाने का falling a prey to such temptation brings ruin और जब आप इन सब का शिकार बन जाते हैं इन सब temptations का इन सब अच अच्छी खुबसूरत प्यारी प्यारी चीजों का लालच का यह विनाश लेकर आती है ruin और अब कह रहे हैं हमारा peddler क्या करता था जब भी वो अकेला होता वैसे तो वो अकेला था ही पर जब भी वो अकेला होता और सडकों पर घूम रहा होता तो यह विचार सोच के उसको बड़ा अच्छा लगता वो उन सब लोगों के बारे में सोचता था जो इस राट ट्राप में फस चुके हैं या फसने वाले हैं फिर उसे खुशी होती क्योंकि उन लोगों ने इसके साथ अच्छा विवहार नहीं किया था तो जब भी वो ऐसे पैर घसीट के अकेला चल र आता है कि एक्जैब में सवाल आता है कि राट ट्राप बेचने वाला हमारा पैडलर जो है वो इस दुनिया के बारे में क्या सोचता था तो थ्रू दीज पॉइंट्स आप उस आंसर को लिख सकते हैं ठीक है अब कम से क्रॉस जेनरेस होस्ट एक दिन क्या होता है उसका सामन होता है बहुत ही उदार मेजबान से होस्ट मतला मेजबान ठीक है आप किसी के घर जाते तो आपका आदर सतकार करते तो वो होस्ट कहलाते है ठीक है आप पता है क्या है एक शाम उसे घर चाहिए था रहने के लिए जगा चाहिए थी तो उसे पता था यार वैसे भी कोई मेर के लिए दर्वाजा नहीं कोलता पर उसने इस होटी सी झोपडी थी उस जोपडी एक किया दर्वाजा खट खट आया जहिस में से दर्वाजा खुला और उसके अंदर से और बुढाहा आदमी आहा क्रउफ्टर और वो उसे बोलता है कि आप रात रात आप मुझे यहां पर रुकने दोगे तो वो क्राफटर मान जाता है जिस पर उसको बड़ास चरह होता है कि क्या बात है रास्तों एक बार में जगा मिल गई सोने के लिए अब क्राफटर भी क्योंकि अखिला होता है उसकी बीवी ना बच्चे ना दोस्त उसको एक कंपनी मिल जाती है पेडलर के पास भी ना घर ना बीवी ना बच्चे उसको भी एक कंपनी मिल जाती है दोनों सोचते है बाई मेरा भी काम हो गया मेरा भी काम हो गया बड़िया और जो है वो एक बुड़ा आदमी था जिसकी न बीवी न बच्चे वो उसको घर और खाना देता है गिव जिम पॉरेज एंट रीट सें काइंडली दलिया खिलाते है और बहुत प्यार से उसको ट्रीट करते है अब कोई इंसान तुमारे साथ इतना अच्छा करे तुम उसके रहने के लिए सब कुछ किया सब कुछ किया पर दहोंस्ट कनफाइद जिंदी पैडलर बात करने का इतना मतलब उस बुड़े आदमी को था कि उसने सारी चीज़े बता दी और बातों बातों में आप बताओ कोई ऐसे अंजान बंदा आपके घर आए आप उसको बोलो कि चल मैं दिखाता हूं नहीं करोगे नहीं करोगे न ओल्ड मैन था बिचारा कोई लालच नहीं था मन में उसे लगा यह क्या ही करेगा वह बोलता है तुझे पदा है मैं पहले ऐसे ऐसे काम करता था अब बूड़ा हो गया न अब मैंने गाए का दूद बेच बेच के 30 क्रोनर कम कमाता है या अपनी पैस कौन कमाता है भूलब तून विश्वास नीज भूलता वोसके खऴिक पेना आप साइड में खुक होता है उस पैसे पोटली निकालता है उसमें सुखडे हुए तीन नोट रखे होते हैं निकाल के दिखा देवल देख जुटनी बोल रहा है और वापिस से उसके अंदर डाल के टांग देते हैं बनाब एक छोर को तुमने दिखा दिया कि ये देखो ये रहा पैसा चुरा लो धी होस्ट धी ओल मैं फॉर्मल या क्रॉफ्टर एट र उस पर विश्वास कर लेता है पैडलर पर बिचारे पर ठेक है और थर्टी क्रॉणर लास्ट मन तो उसने बोला मैं 30 क्रॉणर कमाये पिछले महीने वह उसको 30 क्रॉणर दिखा भी देता है जो वहाँ पर कील पर टंगे हुए होते हैं विंडो फ्रेम के पास में अब पैड वगेरा पी और सो गए अगले दिन सुबह उठा वो उससे तो जल्दी उठना था घाए का दूद निकालना था तो पैडलर ने सो चाहिए घर का मालिक उठ गया है तो मिर को भी उठी जाना चाहिए है ना उठ जाता है दोनों साथ में निकल जाते है क्रॉफ्टर अपने र पैसा कहां पर है खिड़की तोड़ता है नलायक खिड़की तोड़ता है ऐसे अंदर हाट डालता है पाउच निकालता है पैसा निकालता है पाउच वापस टांग देता है करा ना गलत उसने तिरको खाना दिया तिरको ऐसा नहीं करना चाहिए ना है ना दोल्ड मैन लॉक् कि मेरे पास पैसा है अब चोर की दाड़ी में तिनका होता है जब आपने कोई गलत काम किया होता है ना आपको लगता है सब आपको ही देख रहे हैं लगता है ना पैडलर को भी यह लगा बुला यार हाईवे से तो नहीं जा सकता पकड़ा जा सकता हूं पैसा है मेरे पास चो पॉइंट थी कैसे था आये जानते हैं पैदलर जो है पैसे लेके अपने हाईवे की तरफ गया फिर सुन्हें तो पकड़ जाने के डर से वह एक बहुत घने जंगल में घुज गया अब वह उस जंगल में चले जा रहा है चले जा रहा है चले जा रहा है थोड़ी देर बाद से यह रियलाइज होता है बोले यार मिरको ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं बहुत देर से एक ही जगा गूम जा रहे हूं गोल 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 अब सुबह से शाम हो रहे होती है दिसंबर का टाइम होता है अंधिरा भी जल्दी हो जाता है फॉरेस्ट बहुत ज्यादा घना था तो अब उसे समझ में आ जाता है कि मेरा अंत आ गया है मैं इस भयंकर जंगल से कभी बाहर निकली नहीं पाऊंगा और उसको ये बात स्ट्राइक होती है कि मैं जो दुनिया के बारे में बोलता था वो आज मेरे साथ हो रहा है मैं लालच के चकर में उस ट्रैप में फस चुका हूँ और अब मेरी बरबादी निश्चित है मेरा अंत निश्चित है अब हुआ क्या ये हुआ ठक गया समझ में आ गया उसे मैं फस चुका हूँ exhaust मतलब बिलकुल ठक चुका है हद से ज्यादा thinks that forest is an impenetrable prison उसे समझ में आ गया कि impenetrable मतलब वो जो जंगल है वो इतना ज्यादा घहना है कि उससे बाहर नहीं निकला जा सकता एक ऐसा जेल है वो finds no escape भागने का वहा से उस जंगल से चुटकारा पाने का कोई रस्ता नहीं दिख रहा थक के जमीन पर गिर जाता है तायर्ड एंड डिजेक्टेड एक दम मुर्जाया हुआ बिलकुल थका हुआ डाकनेस डिसेंज न फोरेस्ट इंक्रीस ग्लूम इंडिस्पेर सिंक्स डाउन न दिख जाता है जमीन पर थक के क्या आप क्या ही कर सकता हूं जैसें जमीन पर गिरता है और सोच रहा होता है थकावा इतने मेंना हटोरे के मारने की अवाज आरी होती है जोड-जोड से आखेचेस जाती है उसकी पुले हटोरे की आरी है मतलब आसपास कुछ है और वो उस आवाज को फॉलो करने लग जाता है उसे समझ में आ जाता है अपनी जितनी बची कुछी strength थी summons इकठा करना जितनी बची कुछी हिम्मत थी उसे इकठा करता है और उस आवाज की दिशा में आगे बढ़ने लगता है आयन वर्क मतलब आयरन की मिल थी वहाँ पर जहां लोहाप इंग लाया जाता था ठीक है भटी थी प्रॉपर फैक्टरी थी तो वह वहाँ जाता है है ना वहाँ पॉच जाता है उसको पीछा करते करते वहाँ गोईंग ऑन इन दे मिल वरी नॉइजी प्लेस काम चल रहा होता है अब यार भटी में तो और फैक्टरी में तो काम चलेगा बहुत जोर जोर से आवाज है आएंगी तो कौन फैक्टरी के अंदर आया कौन फैक्टरी के बाहर गया पता नहीं चलता अकसर बहुत ह circles when he ह лег रही होती है वहाज है ऑस्के परमिशन फॉर मैस्ट ब्ल क्समिट कया है जो हेड़ था वहाँ पर उसके पास जाता है हॉसके पास जाता है शाक आए यहाँ तो वहसको को देख के ऐसे गता है मतलब जवाब भी नहीं देता कुछ क्योंकि उसे लगता है कि हर दूसरे दिन कोई न कोई ऐसे आता रहता है ठीक है चलो हुआ ये काम तो उसे ना अकड की तरीके से इसको बोल देता है कि ठीक है रूग जाओ अब एक बार से सबक ले लेना चीए था ना उसको लेना चीए था या नहीं लेता बताओं अभी कैसे देखो iron master's nightly visit and inspection अब कुछ iron मिल का जो owner था iron master वो बहुत तकड़ा आदमी था भई, वो कहता था कि बजार में मेरी तरफ से जो लोहा जाएगा ना A1 quality का जाएगा बोले ठीक है A1 quality का जाएगा तो वो सुबह शामने inspection के लिए आता था निरेक्शन के लिए कि काम सही चल रहा है या नहीं कोई गड़वड घुटाला तो नहीं कर रहा है, है ना किस quality का काम है जो वहाँ पर जा रहा है owner's ambition to make good iron, ओन का ambition था ये कि मैं अच्छा लोहा बनाऊंगा makes 90 round of inspection वो direction करने के लिए round पे आया करता था अब आज शाम को भी वो आया और वो वहाँ पर pedler को भटी के पास लेटा हुआ देखता है, तो उसका ध्यान वहाँ पर जाता है कि ये कौन है और क्योंकि वहाँ अधेरा होता है क्योंकि भटी की आग की थोड़ी सी लाइट उसके उपर गिर रही होती है तो आयन मास्टर को यहाँ धोका हो जाता है वो सोचता है ये मेरी रेजिमेंट का कोई दोस्त है पुराना नील सॉल आफ और वो कहते हैं और भाई तू यहाँ अब पेडलर का दिमाग घुम जाता है पेडलर को तो पता है ये जो सोच रहा है वो मैं नहीं हूँ है ना पर उसे क्या लगता है कि अगर अब यह बंदा मुझे वो समझ रहा है क्या पता कुछ पैसा दे दे दिमाग देखो उसका अभी अभी चोट खाई थी फिर से लालच mistaken him for captain नियल्स ओलफ अन ओल रेजिमेंटल कामरेड की बही मेरे पुडाने सैन्य दलका को इमित रहे नियल्स ओलफ captain वो है ये तो पुला रही भाई मेरे तेरी ये हालत कैसे और कुछ नहीं बोलता मना नहीं करता कि नहीं नहीं तुम सुच रहे हो जो तुम समझ रहे हो वो मैं नहीं हूँ नहीं उसने तो जा गलत वहम होई है होंदे the peddler doesn't deny his identity वो मना नहीं करता ये गलती होती है ठीक है in the hope of getting some money कि थोड़ा पैसा मिल जाएगा इससे iron master अब उसे बोलता है कि चल तू मेरे घर चल मैनर हाउस मतला मेरे बंगले में चल तू समझ जो मेरे बंगले में चल भाई तू तेरी ये हालत मैं नहीं देख सकता मैं तेरे को नौकरी दूँगा मैं तेरे ठीक करूँगा खिलाऊंगा पिलाऊंगा हालत देख क्या खाता पीता नहीं है हालत कैसी हो गई है अब पकड़े जाने के डर से क्योंकि जेव में चुराया हुआ पैसा है और उसे लगा कि पकड़ा जाओंगा है ना तो वो मना करता है बोले ने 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 मैं घर बार नहीं जा रहा तेरे है ना मैं यही पर रात गुजार लूँगा मेरे को नहीं जाना अब यहल में कोई शर्मिंदा नहीं हो था चोरी के पैसे थे जेब में जूड बोल रहा था इस वज़े से पकड़ा जाने के डर से नहीं जा रहा था वो यह सोच रहा था कि यह तो शेर के बिल में हाज शेर की गुफा में हाथ देने जैसा है वेमेंटली डेक्लाइंस दी इंव बज़ से कहता है कि यार मुझे लगता है कि ब्लैक्समिथ तेरे साथ ही रहना चाहता है यह मेरे साथ नहीं जाना चाहता मजाक मजाक में और वहां से चला जाता है पर जो लुखार होता है जो मैं ब्लैक्समिथ होता है उससे समझ आ जाता है बूले यह तो अभी बापिस आ भी बाहर abroad में है और बीवी मेरी मर चुकी है ठीक है तो मैं केवल अपनी बेटी के साथ महाँ पे रहता हूँ और अगर तो आएगा तो इतनी कोई problem नहीं होगी पर फिर भी वो मना कर देता है अगेन इन्वाइट सें सेलिब्रेट Christmas with them बोलता है कि Christmas मना लिए हुमारे साथ चल ले पेडलर फिर मना कर देता है तो आयन मास्टर मासे चला जाता है वो ले ठीक है अब जादा हो रहा है थोड़ी देर बाद घोड़ा गाड़ी के आवाज आती है और उसमें होती है एडला विल्यमसन अब तुम जान तो याड़कि और जब उसने बोला आकर हमारे पेडलर को कि बताओ भई चलोगे घर पापा ने बोला ऐसे तुम उनके दोस्तों चल दी रही हो तुम चलो ना बोले जैसे तुम चल रहे हो वैसे तुम वापस आ सकते हो हम तुमें जोड़ दबरदस्ती नहीं करेंगे जितनी देर तुमार साथ रुप जाओ आती है बड़े प्यार से आदे घंटे के अंदर ही इत्ती जादा प्रिटी नहीं थी पर विनम्र थी बहुत शाय थी अब पैडलर जो है उसने पेगायरन लगाया हुआ अपने सर के नीचे पेगायरन इस तरीके का दिखता है तो तक यह के तरीके से उसन वो समझ जाती है तो डॉटर इंट्रिड्यूजर इंसेल्फ एडला विलियमस और डॉटर बताती है भाई मैं एडला विलियमस है नूँ और वो बापे से उसको इन्वाइट करती है के तिया चल यार क्रिस्मस इव मना ली हो पापा का इतना मन था तेरे साथ और ऐसे ऐसे अपकों crazy नाई बात नहीं थी जो उससे बाप नेनी बोली थी और इसने बोल दी पर हमारा पैडलर मना नहीं कर पाया एडला की बात को और फार कोट जो उसके साथ उसका सवर्विंट होता है वो लेके आता है वो उसको फार कोट देता है बलैक समित भाख़़आ खढ़ा ब बोले ऐसा कौन आदमी है ये हैं है कौन ही इसको इतना वो मिल रहा है बेटी आई है फिर मनाने के लिए ओ अपने उपर फरकोट डालता है और घोड़ा गाड़ी की तरफ आगे बढ़ जाता है और कहीं न कहीं वो जो लेडी की विनम्रता होती है उसका प्यारापन होता है वो गोड़ा गाड़ी में बैठने के बाद क्या हुआ गोड़ा गाड़ी में बैठने के बाद यह हुआ कि उसे लगा तू तो गया तू ना आज अपनी लाइफ की सबसे बड़ी गल्ती करने जा रहे है और द वे प्रिक्ड बाइक जाने ने झारा है और भॉछ अब वोग सकता ठीक है खुद को को सरा पूरे तरीके से और पूरे तरीके से फस्ट रूक उस ट्राप के अंदर और मैं अब स्ट्राप से कभी वाहर नहीं निकल सका होंगा कभी भी बाहर नहीं आ पाऊंगा चलो बई आयन मास्टर प्लान अबाउट रेजिमेंटल कॉमरेट अब आयन मास्टर ने तो पूरा प्लान बना रहा था था मारे पैडलर के लिए क्योंकि वो तो उसे दोस समझ रहा था बोला आएगा वो ठीक है इसको थोड़ा खिलाऊंग ठीक है says that he showed no sign of education पर उसकी बीटे ये बोलती है यार ये जिस तरीके का लग रहा है ना पिताजी ये लगता तो नहीं है यार ये पढ़ा लिखा सा आदमी है तो बाप बोलता है उसका कि अरे यार बीटा अभी तुम देखना ये जब नाद होके आएगा ना तो थोड़ा सा रहेगा ना ढंग से तो तुम्हें लगेगा ये अब भी थोड़ा सा वैसी हालत है ना इस वज़े से तुम्हें नहीं लग रहा अब आयन मास्टर को लगता है कि यार इसके तरीके बदल जाएंगे है ना वो अपनी बेटी को बोलता है कि patience रखो बोले इसको साफ सफाई कर आते हैं और हो सकता है कि इसके अंदर बदलाव लगे ये पढ़ा लिखा लगे the guests appearance on getting clean अब हमारा जो guest था दिखो अलग अलग जगे कभी guest बोल रहे है कभी peddler बोल रहे है कभी captain बोल रहे है कुछ-कुछ बोल रहे है आया भाई नहाद हो के जैसी नहाद हो के आया साफ सु समझ में आ गया मिर से तो गलती होगी ये तो वो बंदा नहीं है जो मैं समझ रहा था अब the valley bad him valley जो था सेवक जो था उसने उसको निलाया धुलाया उसके बाल काटे शेव किया और वो सामने उसको दिन के उजाले में लेकर आया तो iron master उदास हो गए देखकर because he doesn't resemble appear his he does not resemble resemble मतलब an old acquaintance की अब वो पहचान में नहीं आ रहा था अब वो वैसा दिखाई नहीं दे रहा था कि वो एक मेरा कोई पुरानी जान पहचान का आदमी हो मतलब की iron master को समझ में आ गया था कि मुझसे गलती हो गई है और अब वो उस guest के ओपर चिलाता है जोर से कि तुमारी हिमत कैसे हुई तुम तुम नहीं हो जो मैंने सोचा था अब आया यहां पे पेडलर का दिमाग खराब हो गया बुले मैंने बूला था तिरको मेरे घर पे ले किया मैंने मना तो किया था मेंको नहीं आना है जब तो नहीं नहीं चलो चलो बेटी को भी भेज दि केता मैंने तो नहीं बोला कि में तुम्हारा कोई दोस्त हूं तूमने बोला में तुम्हारा दोस्त हूं अपर तुने मना भी तो नहीत किया वही वात है। मैंने छूट नहीं बोला पर मैंने सच छुपाया राइट 我 हमाघ्ट mı अमनुद van do to be allowed to stay in the forge बोला मैंने तो बोला था request की थी भीक मांगी थी कि मुझे रहने दो माई पर और बोला की कोई बात नहीं अभी देर नहीं हुई है कुछ नहीं बिगड़ा ये लो तुमारे कपड़े में अभी अभी दे देता हूं इंसेस्ट दाइस चन्डक्ट वस नॉट कॉई टो बोलता है कि अच्छा तो तुने बोला नहीं तो तुने मना भी तो नहीं किया कि मैं वो नहीं हूं और वो उसको डरावा देता है कि अब मैं पुलिस को बुलाओंगा शेरिफ मतलब पुलिस इंस्पेक्टर को बुलाके तो मैं उसके हवाले करूँगा पैडलर का दिमाग खराब हो गया यहां पर बहुत हो गया भाई अब जादा हो रहा है अब वो बोलता है अपनी हतेली से जोर से टेबल पर मारता है और यह पूरी दुनिया रैट ट्राप है और इस दुनिया के अंदर जिती भी यह यह ट्राप की तरह है यह बेट की तरह है लालच की तरह है और जो भी इसको पकड़ने की कोशिश करता है वो उसमें फस जाता है बुला है जिन तुम भी फस होगे आयन मास्टर को उसकी बात बढ़ी अच्छी लग जाती है तो उसे बोलता है चल ठीक है नहीं बुलारा है म इतने में ही क्या होता है कि उसे बोलता है कि ऐसा कर तू तुरंत ना निकल ले ठीक है कोई भी इनको अच्छे से ट्रीट नहीं करते है अब पहली बार कुछ होने लगा था तो ऐसा हो गया अब आयन मास्टर की डॉटर बीच में पढ़ती है वैगबॉंड अब की बार उसको क्या बोला जा रहा है हमारे पैडलर कोई वैगबॉंड ठीक है वैगबॉंड मतलब भ लिखाया गया है कि हमारे समाच में फरीके के लोगों की कोई पहचान ही नहीं है उनके जीने मढ़ने से किसी को फर्क ही नहीं पड़ता लाघ्व कि यह धर उसके लिए दया आ जाती है उसके दिल में कि इसको कोई भी यार कोई भी इने अपने घर में गुसने देता कोई इन से प्यार से बात नहीं करता कई पे इनका स्वागत नहीं किया जाता है वो चाहती थी कि एक दिन उसको सुकून का तसली का दिया जाए मैं दूंगी वो दिन बस आयन मास्टर की जो डॉटर है यहाँ पर उसके पापा बोलते है भाई देख ले जो कर रही है तो अपनी रिस्क पे करना मैं नहीं हूँ तेरे बीच में वो उस ट्रेंजर को हाथ पकड़ की लाती है और टेबल पर लाकर बिठा देती है बस यही बात यही बात उस लड़की की हमारे पेडलर के दिल को छू जाती है वो क्योंकि पता है क्या होता है आज तक किसी ने मेरे लिए इस तरीके से stand नहीं लिया, मेरे लिए कोई ऐसे नहीं बोला, मेरे लिए कोई ऐसे नहीं लड़ा, मुझे कोई नहीं समझा, और बस ये होता है वो समय जब जिन्दगी की सारी चीज़े उसके लिए बदल जाती है, क्योंकि उसे समझ में आ जाता है कि इस दुनिया में अच्छे लोग भी ह है, the stranger eats food but wonders about idla's motive, वो खाना खा रहा है फिर भी idla के motive के बारे में सोच रहा है कि आखिर कार इसने ऐसा किया तो किया, क्यों reason क्या था, Christmas fair, stranger sleeps the whole afternoon, अब वहां सारी चीज़े हो रही है, ठीक है जो भी Christmas पे होता है, वो सब चीज़े हो रही है, तो पैर का खाना खाता है, पर आपने देखा पता है, पैडलर क्या करता है, वहां पे, all time सोता है, चैन के इन, बोला आपने पूरी लाइफ में मैं इतना नहीं सोया होगा, जितना मैं वहां पे सोया, खाना खाने के लिए उठता है, फिर जाके सो जाता है, फिर वो कोई celebration के लिए उठता है, फिर जाके सो हो जाता है ऐसा लग रहा था कि पता ने कितने जनमों से भाई वो इंसान सोया नहीं है ठीक है फिर क्रिसमस ट्री पे जो भी और वापिस से जाकर वो जो गेस्ट होता है वो सो जाता है तो आयन मास्टर उसकी जो डॉटर होती है न वो चर्च जाते है अगले दिन सुबह ठेक है और बहां जाकर उन्हें पता चलता है कि किसी एक ओल्ड क्रॉफ्टर के न एक रैक ट्राप बेचने वाले इंसान ने 30 क्र राश्र जाती है एडला को लगता है यार मैंने गलत इंसान पर ट्रस्ट कर लिया और एडला के पापा बोलते है मैंने तो बूलाई था तुम्हें तुम गलत कर रही हो तुम गलत कर रही हो अब वो वापिस आते हैं चर्च से दोड़े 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 मतला अ और आके बाहर जो वो होता है घा、 उससे बोलते है कि वो पेडलर अभी भी अंदर है कि अजल्दी से चेक करो मिरी सारी चौनी की चम्मचे चुटा के ले गया होगा तो वो भूलता है सर वो तो चला गया पर यहां से ले के कुछ नहीं गया है देके जरूर गया है वो पूलत ट्राप के अंदर 30 क्रोनर रखे और उसको गिफ्ट ट्राप किया ऐसे ही गंदा सा और बुला कि ये एडला को मेरी तरफ से और एक लेटर भी लिखा हुआ था जिस पर उसने साइन किये हुए थे नील्स अलोफ कि तुमने मुझे कैप्टेन की तरह ट्रीट किया तो मेरा फर् कि आज तो सब कुछ ले गया होगा सारी चांदी की चम्मचे ले गए होगे पर वो बोलते कि उसने कुछ नहीं लिया है ठीक एक पाकेट छोड़के गया है क्रिस्मस प्रेजेंट के तौर पर एडला के लिए और जब वो अच्छे से पैक नहीं होता वो ऐसा ही पैक करना आ आता है कि आपने जो इतना अच्छा व्यभार किया मेरे साथ मेरा आधर सत्कार किया उसके लिए धन्यवाद उसको शुकरिया अदा करता है कि मुझे कैप्टन की तरह ट्रीट करने के लिए धन्यवाद रसी प्रोगेट यस जास टीफन like manner और मैं एक captain की तरह ही आपको treat करना चाहता हूँ behave करना चाहता हूँ बस captain one's tale नाम से sign करता है और बोलता है उसको कि thank you मुझे एक अच्छा इंसान बनाने के लिए मैं आपसे सब चीजे छोड़ दूगा और इस तरीके से हमारा ये chapter यहां पर खत्म हो जाता है और peddler की जिंदगी बदल जाती है मज़िदार chapter था आशा करती हो आपको समझ में आया होगा अब आप खुद से एक बार जब chapter read करेंगे तो आपको चीजे बिल्कुल clear हो जाएंगी main points है important points है यह सभी points अगर आप copy में लिखेंगे आपको answers लिखने में बहुत काम आएंगे आप video के description में जरूर बताईएगा कि next chapter आपको किस चीज के उपर चाहिए next chapter कौन सा चाहिए या next video कौन सा चाहिए and video कैसा लगा ये भी बताईएगा अगर आप channel पर नहीं है तो channel को subscribe जरूर कीजिए video को like कीजिए और please बहुत सारा share कीजिए bye everyone take care all the best